नमस्ते दोस्तों, मैं yogesh mane आप सबका Ignite Academy में स्वागत करता हूं। दोस्तों, एनटीए की तरफ से एक इंटरव्यू के डेट के लिए नोटिफिकेशन आ रखा है, राइट। एक नोटिस ही है उनकी, उन्होंने बोल के रखा है कि इस इस डेट से आपके इंटरव्यू शुरू होंगे। अब रिजल्ट का क्या, तो रिजल्ट के बारे में उन्होंने थर्ड वीक ऑफ मार्च के में बोल रखा है कि हम रिजल्ट डिस्प्ले कर लेंगे, तब तक उनका जो एग्जाम पेपर चेकिंग वगैरह की प्रोसेस है वो कंटिन्यू चल रही है। तो आज का वीडियो मैंने इसीलिए बना के रखा है कि आपको प्रिपरेशन किस तरीके से करना चाहिए। तो चलिए देखते हैं, पहले तो ये नोटिस पूरा देखेंगे। ओके, इस नोटिस में उन्होंने क्या बोल के रखा है कि जो आपका जो आपका रिटर्न एग्जाम है उसका रिजल्ट एक्सपेक्टेड कब है, थर्ड वीक ऑफ मार्च के अंदर वो एक रिजल्ट एक्सपेक्टेड है। उसके बाद 80% वेटेज किसको दे रखा है उन्होंने, पेपर वन और पेपर टू को, मतलब मेंस के। क्लियर। और इंटरव्यू जो होगा वो आपका 100 मार्क का इंटरव्यू दे रखा है। क्लियर। इंटरव्यू जो होगा वो आपका 100 मार्क्स का इंटरव्यू होगा और टेंटेटिव डेट दे रखी है 1 अप्रैल से, टेंटेटिव है बिल्कुल। उसके आगे उन्होंने बोला है कि 25 दिन तक सबके इंटरव्यू चलेंगे। क्लियर। ये मोटा मोटी उन्होंने आपके सामने रख दिया है। 4 मार्च की ही ये नोटिस है। क्लियर। तो अब इसे एक आइडिया आ गया है कि थर्ड वीक तक अब आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, कब आएगा रिजल्ट कब आएगा, उसके पहले तो नहीं आएगा, उसके बाद में हो सकता है कभी भी डिस्प्ले हो। ओके, क्योंकि उनका कहना है कि हमारी जो आ, आ, पेपर चेकिंग की प्रोसेस है वो चल ही रही है। क्लियर। तो शायद थोड़ा सा वक्त लगे और डिस्क्रिप्टिव के लिए थोड़ा सा वक्त लगता भी है। अब कुछ लोगों का कहना यह था कि सर कट ऑफ कितने तक जाएगा। देखो ये सबके लिए सरप्राइज होगा। कैसे सरप्राइज होगा, उन्होंने जो पहले चार चार मार्क के क्वेश्चन दे रखे हैं ना, अब उसकी मार्किंग वो कैसे करते हैं ये पता नहीं है हमें। क्लियर। क्योंकि फिलिंग the blank था, मैच the piers था, तो अब डिस्क्रिप्टिव होने के वजह से डिस्क्रिप्टिव में मार्क के रेंज के वेरिएशन भी काफी हो सकते हैं। वैसे तो पेपर बहुत सारे ब्रांचेस के लिए काफी इजी था, इस वजह से बहुत लोगों के अटेम्प्ट भी अच्छे थे। तो आप उसको दिमाग में मत रखो, ऑब्जेक्टिव में पता लग जाता है कि इतने इतने मार्क आ रहे हो आंसर की से, मगर वो जब डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है उसमें वो गेस कर पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। एक चीज अब देखो हमें करना क्या चाहिए। अभी इंटरव्यू के लिए मैं अब वीडियो बनाते रहूंगा। ओके, कोई फ्री का है सब ले लो, राइट। और अच्छे खासे ऐसे हवा में नहीं करता हूं मैं, कुछ मेरे दो दोस्त है अभी ऑलरेडी जो CGPDTM के अंदर काम करते हैं, कुछ एनटीए में है, उन सबसे बात करके मैं आपके सामने वीडियो लेके आ जाता हूं। अभी फिलहाल हमें पता नहीं है कि इंटरव्यू के लिए कौन आने वाला है, कुछ दिन में वो पता करके मैं आपको कंफर्म बता दूंगा। अभी हवा हवाई है चीजें, एक दो लोगों से ऐसे वैसे सुनी रखी है। क्लियर। जब कंफर्म होगी तब मैं आपको अच्छे से बता दूंगा। क्लियर। मगर एक्सपेक्टेड क्या है कि एनटीए CGPDTM की तरफ से कुछ लोगों को इंटरव्यू पैनल के अंदर बुला ले। क्लियर। तो आपको अब करना क्या है, अब डेट तो हमें टेंटेटिवली पता चली 1 अप्रैल से शुरुआत होने वाली है। तो आपको करना क्या है कि एटलीस्ट तीन सब्जेक्ट, थ्री सब्जेक्ट टेक्निकल, आपके फील्ड के सब्जेक्ट, राइट, आपके फील्ड के सब्जेक्ट, तीन सब्जेक्ट एटलीस्ट मैं मिनिमम बोल रहा हूं, उनको अच्छे से कंसेप्चुअली करना है, क्योंकि इन्होंने इसमें क्लियर करके रखा है कि आपका जो इंटरव्यू होगा किस चीज के ऊपर होगा, जो प्री और मेंस का सिलेबस है ना उसके ऊपर आपका इंटरव्यू होने वाला है। इसके अंदर उन्होंने बोल के रख दिया गया है, right. The interview will be hundred marks and will test the candidate on the topics covered in preliminary and mains examination. Clear? तो प्री और मेंस एग्जाम में जो सब्जेक्ट होंगे उनको वो टेस्ट करेंगे इंटरव्यू के अंदर। तो आपको तीन टेक्निकल सब्जेक्ट मिनिमम करने हैं आपके चॉइस के। हो सकता है आपको वो पूछे कि आपके फेवरेट सब्जेक्ट कौन से हैं। ये दूसरा पॉइंट जो आपके बेसिक है वीपो वगैरह रिलेटेड और patent related, and patent related जो बेसिक्स है प्री मेंस में हम पढ़ चुके हैं, उसकी सीरीज भी मेरी यूट्यूब पे बनी हुई है, उस सीरीज को भी आप देख सकते हो, उसको भी अच्छे से करिए। मतलब पहले तीन सब्जेक्ट एटलीस्ट बोल रहा हूं मैं, ओके, हो सकता है मैं इसको कुछ दिन के बाद एडिशनल करने के लिए बोलूं, मगर तब तक मैं आपको ये असाइनमेंट देके जा रहा हूं। और थर्ड पॉइंट होगा, थर्ड पॉइंट होगा आपका, ये तीन सब्जेक्ट हो गए, वीपो वीपो एंड पेटेंट रिलेटेड हो गए, रिसेंट टेक्नोलॉजी जो आपके फील्ड के अंदर फिलहाल चल रही है और इंपॉर्टेंट है वो, या हो सकता है वो आपको ये भी पूछ ले कि फिलहाल आपको कोई ऐसी रिसेंट टेक्नोलॉजी पता है कि जिनको पेटेंट कुछ मिल चुका है, तो आपके फील्ड के अंदर जो रिवोल्यूशनरी कुछ चीजें हैं जो फिलहाल अभी अभी नहीं आ चुकी है, जिनमें कुछ लोगों को पेटेंट भी मिल चुका है, ऐसी चीजों को भी ढूंढना शुरू करिए। ओके, ये क्वेश्चन नहीं पूछा हो तो भी आप आपके कुछ अदर क्वेश्चन के जवाब में इनको एडजस्ट कर सकते हो, जिससे आपका इंटरव्यू बढ़िया लगेगा। क्लियर? तो मैं ये तीन चीजें आपको आज बता के जा रहा हूं। आगे मैं अपने वीडियोस लेके आते रहूंगा। काफी गैप बीच में बन चुका है क्योंकि कुछ अपडेट थे नहीं मैं आपको देने के लिए। क्लियर? तो इस वजह से मैं लेके नहीं आया था। अभी इंटरव्यू का उन्होंने हमें टेंटेटिवली बता रखा है, तो हम उस डायरेक्शन में तैयारी करेंगे। जो लोग Pune में है, जिनको पॉसिबल है, मैं अपने Pune के सेंटर के ऊपर कुछ मॉक इंटरव्यू भी प्लान करने वाला हूं ऑफलाइन। आप जहां है वहां कहीं देखिए, जो सिटी में वहां भी जो जो लोग मॉक इंटरव्यू ऑफलाइन लेते हैं उनको एक दो मॉक इंटरव्यू देने की कोशिश करिए, मगर फिलहाल के लिए नहीं, पंद्रह तारीख के बाद में। तब तक आप अपना बेसिक्स वगैरह क्लियर करके रखिए। जो Pune में है, Maharashtra के है या आसपास वाले लोग जो Pune में आके मॉक इंटरव्यू दे सकते हैं, ओके, मैं फिर मेरी गूगल सीट घुमाऊंगा कुछ लोगों के, वहां से आप मुझे आपके डिटेल्स दे दीजिए, मेरी टीम आपको कॉल करेगी और आपके फ्री में ऑफलाइन इंटरव्यू लिए जाएंगे, राइट। मैंने इन किसी भी चीज के लिए कोई भी अभी तक पैसा नहीं लिया है, इंटरव्यूज के लिए अभी नहीं है। क्लियर? तो आपको जो कुछ होगा वो मॉक इंटरव्यूज फ्री में ही रहेगा। ऐसा नहीं है फ्री में है तो उसको इंपॉर्टेंस नहीं देना है, टीम भी मेरी उसी लेवल की रहेगी आपको गाइड करने के लिए।
वीडियो बनाते रहूंगा। और ये जो इंफॉर्मेशन लेके आता हूँ मैं अपने CGPDTM के दोस्तों के हेल्प से ही आपके सामने रखता हूँ। बस वो वीडियो उनके कुछ लिमिट्स की वजह से बना नहीं पाते हैं, तो मैं उनके से इंफॉर्मेशन लेके आप तक पहुंचा देता हूं और पूरी ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन लेके ही आप तक पहुंचाने की कोशिश रहती है। यहाँ रुकता हूँ। Thank you so much guys for listening, thank you so much.